अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज मैं बनाने वाली हूँ मच्छी का मसालेदार गावठी सालन। एकदम ही अमेजिंग रेसिपी है, आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। और ये मसाले से भरपूर बनने वाली मच्छी का सालन है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं रेसिपी। सबसे पहले मैं ले लूँगी दो प्याज, फिर मैं ले लूँगी एक कटोरी भर के खोबरा, सूखा खोबरा लेना है। फिर मैं ले लूँगी दो चम्मच तिल, एक चम्मच ज़ीरा, खड़े गरम मसाले ले लेंगे, दो लवंग लेना है, दो काली मिरी लेना है, छोटी इला दालचीनी लेना है और आधा चक्रफूल लेना है। लहसुन ले लेंगे, अदरक ले लेंगे और कोतमीर ले लेंगे। इन्हें मैं इन्हें अच्छे से भून के हम इसका पेस्ट बना लेंगे मिक्सर के जार में। सबसे पहले हम तवे पे इसको प्याज को डाल देंगे भूनने के लिए। इसमें एक चम्मच तेल देना है। अभी हम इसे अच्छे से इसका कलर चेंज होए तक इसे भून के लेने वाले हैं। ये देखिए, इस तरह से इसका कलर चेंज होने तक इसे भून के लीजिएगा। अब मैं इसमें डालूंगी ज़ीरा, इसी में ही डाल के आप इसे भून के ले लीजिएगा। अब मैं इसमें डालूंगी लहसुन, फिर डालूंगी अदरक। अब मैं इसे अच्छे से इसी में ही भून के ले लूँगी। कम से कम एक से दो मिनट के लिए इसे भून के लेना है। अभी हम डालेंगे इसमें खड़े गरम मसाले। ये देखिए, इस तरह से इसका कलर चेंज हो चुका है। अभी हम इसे निकाल लेंगे। अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, ये मसाले भून चुके हैं। अब मैं इसमें डालूंगी खोबरा, एक कटोरी लेना है इसमें। इसे आप किस के लीजिए, कटिंग करके बिल्कुल भी मत लीजिएगा। इस तरह से इसका कलर चेंज होने तक इसे हमें भून के लेना है। अब मैं इसमें डालूंगी तिल। तिल में हमें डालना है आधा चम्मच तेल। उसे भी इस तरह से कलर चेंज होने तक हमें भून के लेना है। गोल्डन कलर कीजिएगा, ज़्यादा ज़्यादा भुनिएगा नहीं, नहीं तो वरना ये जलने लग जाती है। ये देखिए, इस तरह से अभी हमने मसाले भून चुके हैं। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए ठंडा करने के लिए रख देंगे। फिर उसके बाद में हम मिक्सर के जार में इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। कोतमीर भी इसी में ही पीस के लेना है हमें। अब मैं ले लूँगी कढ़ाई। कढ़ाई में डालूँगी एक कटोरी तेल।
अभी हमारे मसाले भी अच्छे से मिक्सर के जार में पीस के हो चुके हैं, वो भी हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसे तेल में डाल देंगे और अच्छे से फ्राई करके ले लेंगे। पूरा मसाला इसमें आप डाल दीजिएगा और अच्छे से इसे तेल में फ्राई करके ले लीजिएगा। जब तक मसाले का तेल छूटता नहीं तब तक हम इसे फ्राई करके ले लेंगे। देखिए इस तरह से हमें इसे बार-बार चम्मच से फ्राई करके लेना है, वरना ये मसाला जलने लग जाता है। आप इसे बार-बार चम्मच से फ्राई करते रहिएगा। देखिए थोड़ा-थोड़ा मसाला छूट रहा है। ये देखिए माशाल्लाह तेल छूट चुका है इसका। ये देखिए अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले, पाउडर मसाले जैसा। सबसे पहले हम ले लेंगे डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच कांदा मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक आपके टेस्ट के हिसाब से लीजिएगा, एक चम्मच धनिया पाउडर। अभी हम इसमें डाल देंगे। अभी हम इसे अच्छे से फ्राई करके ले लेंगे मसालों को एक साथ। देखिए इस तरह से आपको फ्राई करके लेना है। जब तक इसका भी तेल छूट ना जाए तब तक आपको इसे फ्राई करके लेना है। एक से दो मिनट के लिए आप इसे फ्राई करके ले लीजिएगा। जो मिक्सर के जार में मसाला बचा था और जो कटोरी में मसाला बचा था उसमें हम पानी डाल के उसी, उसे इस मसाले में डाल देंगे धोकर। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से हमें इसे अच्छे से अभी मिला लेना है और ये देखिए तेल भी नॉर्मल सा छूट रहा है। ये देखिए अब मैं इसमें डालूँगी आधा आधा गिलास पानी, क्योंकि मसाला हमें पका के लेना है। इस मसाले को बहुत सा पकाना पड़ता है जब भी ये अच्छा लगता है। अब हम इसको ढक्कन ढक के पाँच मिनट के लिए मैं इसे पकने के लिए छोड़ दूँगी। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, मास मसाला भी अच्छे से पक चुका है, माशाल्लाह तेल भी अच्छे से छूट चुका है। ये देखिए इस तरह से आपको मसाला पका के लेना है, जलाना नहीं है बिल्कुल भी। अभी हम ले लेंगे मच्छी। मैंने आधा किलो मच्छी, बासा मच्छी ली थी। ये मच्छी में कांटे बिल्कुल भी नहीं रहते हैं, एक ही कांटा रहता है और खाने में बहुत लाजवाब लगती है ये रेसिपी मच्छी। अब हम इसमें मच्छी छोड़ देंगे मसाले में। तेल और मसाला काफ़ी उड़ रहा था, इसलिए मैंने चिमटे की मदद से मच्छी को इसमें डाल दी हूँ। आप भी इसी तरह से इसमें डाल सकते हैं। अभी मैं इसमें डालूँगी पानी, पर पानी आपको गर्म करके डालना है, बिल्कुल भी ठंडा पानी आप इसमें डालिएगा नहीं। एक गिलास मैंने पानी डाली हूँ मच्छी पकाने के लिए। गर्म पानी का ही इस्तेमाल कीजिएगा, ठंडे पानी से इसका टेस्ट ज़रा बिगड़ जाता है। ये देखिए इस तरह से हमें थोड़ा सा इसे हिला के लेना है। अभी हम इसे पाँच मिनट के लिए फिर से मच्छी को पकने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, माशाल्लाह मच्छी भी पक चुकी है। ये देखिए दिखने में भी कितनी खूबसूरत लग रही है ना। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। गावठी सालन मसाले से बहुत ही भरपूर है ये सालन। आप भी इसे एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी। फिर से मुझे पानी गर्म करके डालना है आपको। मैंने दो ग्लास इसमें पानी डाली थी, आप चाहे तो इसमें एक ग्लास, दो ग्लास, जितने आपकी मर्ज़ी है, आप जितना पतला सालन चाहते हो उतना आप इसमें पानी ऐड कीजिएगा। इसमें मैंने दो ही गिलास पानी डाली थी, आपकी मर्ज़ी के आपके हिसाब से आप जितना चाहते हो उतना इसमें पानी की क्वांटिटी डाल सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं।
ये देखिए मच्छी भी अच्छे से पक चुकी है, मसाला भी माशाल्लाह अच्छे से पक चुका है, तेल भी अच्छे से छूट चुका है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए मैंने इसे दो मिनट के लिए अच्छे से उबाली आए तक इसे थोड़ा सा मैंने पका के ली थी। फिर इसके बाद में मैंने गैस बंद कर दी थी। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएंगी। ये मच्छी का गावठी सालन है।